बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो Gig की इमेज। मैंने आपको बोला था Fiverr में दो ही चीज़ों पर नज़र पड़ती है, या तो Gig का टाइटल हो, डिस्क्रिप्शन में हमारी जान होती है Gig की, और मेन चीज़ होती है इमेज। हम कोई भी Fiverr पर चीज़ सर्च करें सबसे पहले हमें इमेज नज़र आती है, ठीक है। तो इमेज अट्रैक्टिव इमेज होनी चाहिए। अट्रैक्टिव इमेज अगर आपका कोई भी देखिए, वैसे तो मैं आपको कैनवा फ्री यूज़ करवाऊंगा, बताऊंगा कि कैसे हमने कैनवा के ऊपर फ्री Fiverr की जो Gig की इमेज है वो बनानी है और उसका क्या साइज़ होता है, ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में सीखेंगे। अगर आपने नेक्स्ट लेवल तक जाना तो अगर आपका कोई भी ग्राफिक का कोई दोस्त है, आप उसको बोल दो कि यार मुझे इस साइज़ की एक अट्रैक्टिव सी इमेज बना दो, तो आपको बना देगा, ठीक है। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन की जानिब और देखते हैं कि हमने कैसे जो एक अट्रैक्टिव Gig Image है वो बनानी है।
डिस्क्रिप्शन को हमने कवर कर लिया था पिछली वीडियो में। आज की वीडियो में हम अगर डिस्क्रिप्शन के नीचे ही स्क्रॉल अगर हम करें तो ये नीचे आ जाते हैं फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, और ये साइड पे डायलॉग बॉक्स बना हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ what are FAQs, here you can add answer to the most commonly asked question. तो जो मोस्टली कॉमन, जो कॉमन क्वेश्चंस होते हैं, जो कि अगर मिसाल के तौर पे क्लाइंट अगर हमारे पास आता है, वो हमारी प्रोफाइल विजिट करता है, तो कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कॉमन होते हैं, जो कि उनका आंसर देना ज़रूरी होता है। तो हम यहाँ पर कुछ FAQ ऐड भी कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखें ऐड FAQ का ऑप्शन है और यहाँ नीचे भी है, तो आप जहाँ पर मर्जी कर लें, हम यहाँ पर करते हैं और हम क्वेश्चन सबसे पहले लिखते हैं। पहले हम सोचते हैं ऐसे कौन से क्वेश्चन है जिनका आंसर देना ज़रूरी है, जो कि कॉमनली है, कि वो क्या है, हम पहले सबसे पहले चेक करते हैं, क्या चेक करते हैं कि हम Fiverr पे जाते हैं, जैसे कि ये मेरे, मैंने अपनी Gig ओपन की हुई है, ये मेरी Gig है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने ये देखे FAQs का ये ऑप्शन है, ये देखिए FAQs, यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं, जो मैंने ब्लू कलर के हाईलाइट किए हैं, ये मेरे FAQs हैं, ठीक है। अब इसमें मैंने क्या लिखा हुआ है, एक क्वेश्चन में लिखा व्हाट इज गेस्ट पोस्ट। अब यहाँ पर भी देखें मैंने कौन सा कीवर्ड यूज किया, गेस्ट पोस्ट। कीवर्ड की इतनी अहमियत है कि मैं आपको क्या क्या बताऊं, मीन के हर जगह पे मैंने कीवर्ड यूज किया हुआ है। यहाँ पर देखें नीचे वाले क्वेश्चन में what is the experience in the field of guest post, मैंने अपनी, हमने अपनी जो Gig है वो गेस्ट पोस्ट पे बनाई है, तो मैंने हर जगह पे गेस्ट पोस्ट का कीवर्ड यूज किया है, तब ही मेरी दो महीने के अंदर अंदर मुझे ऑर्डर लग चुके हैं दो। और मैं आपको शो भी कराऊंगा एंड ऑफ द वीडियो या एंड ऑफ द कोर्स पे आपको जब टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा, और हम लाइव Fiverr टेस्ट भी मैं आपके सामने पास करके दिखाऊंगा, और इंशाल्लाह उसके बाद मैं आपको टिप्स और ट्रिक्स भी सारी बताऊंगा कि अब बन तो गई है Gig हमारी, अच्छे से बन गई, और नेक्स्ट हमने क्या करना है, ठीक है। तो पहले आज की क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हम, मैं सिंपली अब क्या करूंगा, आपने इस तरह क्या करना है, आपने जाना है न्यू टैब में, वहां पर आपने Fiverr को ओपन करना है। यहाँ पर ना आ, कुछ है, हम इनको ओपन कर लेते हैं, कुछ गिग्स को हम न्यू टैब में ओपन कर ले। मैंने दो गिग्स को न्यू टैब में ओपन किया। अब हम इनके भी देखते हैं इन्होंने क्या लिखे हुए हैं। हम सब इधर स्क्रॉल करते हैं, ये देखिए इसने लिख, इसने भी FAQs ऐड किए हुए हैं। और नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, इसने भी FAQs ऐड किए, मैंने आपको अपने FAQs भी दिखा दिए हैं। इसने कहा which type backlink can I get, सही है, must be do follow and permanent and Google index backlink. अच्छा क्वेश्चन इसने लिखा हुआ है और क्लाइंट को बहुत अच्छा लगेगा ये वाला क्वेश्चन। तो सिंपली अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, अभी के लिए सिर्फ मैं इसको ना कॉपी करता हूँ, अभी के लिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और अपना जो Fiverr था वहां पर जाके मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट, ठीक है। What type of backlinks I get, इसका आंसर मैं खुद लिखता हूँ, you get, you always get do follow backlink, do follow backlink, backlinks, ठीक है। ये मैंने करके इसको कर दिया ऐड, ये एक क्वेश्चन ऐड हो गया, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं और आपको ऐड करके दिखा दूं, ऐड FAQs के ऊपर जाता हूँ। सेकंड क्वेश्चन मैं जो मेरी अपनी Gig है मैं उसके ऊपर देखता हूँ, अ, कोई अच्छा सा, इसमें मैंने, अ, लिखा हुआ है, ये वाला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, what if I have any question which is not present in FAQs dialog, वो कि ऐसा कौन सा क्वेश्चन है कि जो FAQs में ऐड नहीं है या वो ऐड होना चाहिए था या नहीं है। तो ये वाला अगर हम इसको, मैं इस क्वेश्चन को करता हूँ कॉपी और उस दर जाकर कर देता हूँ पेस्ट, ये मैंने क्वेश्चन पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब मैंने इसका आंसर क्या दिया, मैंने इसका आंसर दिया you can ask any relevant question by DM, कि आप डीएम के जरिए मुझे, मेरे से आप क्वेश्चन कर सकते हो। और तो ये होना लाजमी, ये वाला क्वेश्चन तो लाजमी, ये मैं सबको सजेस्ट करूंगा। ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए कॉपी पेस्ट किया। आप लोगों ने, आप लोगों ने नॉर्मली कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि गेस्ट पोस्ट है क्या, बेसिकली वो तो हमने डिस्क्रिप्शन में भी लिख दिया था गेस्ट पोस्ट है क्या, उससे फायदा क्या होने वाला है। और उसके बाद क्या हम do follow links देंगे, क्या हम परमानेंट पोस्ट देंगे, क्या हमारी पोस्ट गूगल इंडेक्स होगी, ऐसे आपने क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन जो होते हैं वो ऐड कर देने हैं। उम्मीद है कि आपको इस चीज़ की समझ अच्छे से लग चुकी होगी। अब हम नेक्स्ट चलते हैं सेव एंड कंटिन्यू की तरफ। सेव एंड कंटिन्यू करेंगे और उसने कहा you must add at least one requirement. अब यहाँ पर क्या हम रिक्वायरमेंट्स पे आ जाते हैं, ठीक है। अब ये क्या रिक्वायरमेंट्स क्या होती है, get all the information you need from buyer to get started, कि हमें काम स्टार्ट करने के लिए, हमें काम स्टार्ट करने के लिए आखिर बायर जो हमारी Gig आके बाय करेगा उससे हमें क्या चाहिए। मीन के जब बायर आएगा ना वो देखेगा कि इस बंदे को मेरे से क्या चाहिए। तो हमने यहाँ पे कम से कम एक क्वेश्चन, ये नीचे आएंगे ना ऐड न्यू क्वेश्चन, तो कम से कम एक क्वेश्चन हमने इधर लाजमी करना। हम इधर क्वेश्चन लिख लेते हैं, ऐड अ क्वेश्चन हम इधर, अ, कर देते हैं कि हमें क्या चाहिए। सबसे पहले हमें क्लाइंट की वेबसाइट का यूआरएल चाहिए। हम यहाँ पर लिखेंगे your website वेबसाइट नेम बोल दो, योर वेबसाइट यूआरएल बोल दो, एक ही चीज़ है। जाहिर सी बात है हमें क्लाइंट की वेबसाइट का यूआरएल तो चाहिए ना, किस लिए चाहिए? एक तो हम उसकी वेबसाइट को विजिट करने के लिए, दूसरा जब हमने उसकी वेबसाइट का लिंक लगवाना है आर्टिकल में तो ज़रूरी है कि हमें यूआरएल चाहिए, ठीक है, लिंक लगवाने के लिए। एक तो ये हो गया। सेकंड, अगर हम आर्टिकल भी लिख रहे हैं तो उसके बाद योर टॉपिक आइडिया, हम क्या लिखेंगे? Your topic, your topic idea, कि हमें आपका टॉपिक आइडिया भी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद your anchor text, anchor text कि जिस कीवर्ड में आप लिंक लगवाने जा रहे हो, ठीक है, हमें उसको, उस कीवर्ड को हम एंकर टेक्स्ट बोलते हैं, हमें वो भी चाहिए। तीन चीजें मैंने बता दी। इसके अलावा और हमें एक चीज और, योर आर्टिकल, के जो आप हमें आर्टिकल प्रोवाइड करोगे, अगर उसने सिंपली गेस्ट पोस्ट करवानी है, और योर आर्टिकल, हमें आपका आर्टिकल भी चाहिए। ये मैंने सिंपली नॉर्मल चीज़ें, अगर इससे ज़्यादा भी आप कुछ रिक्वायरमेंट है तो आप खुद भी लिख सकते हो। ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए, अच्छे वे से समझाने के लिए ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। अब हमने ऐड करके इसको ऐड कर दिया, अब हम करते हैं सेव एंड कंटिन्यू, ठीक है। और ये हमारा लास्ट एंड फाइनल स्टेप है, ठीक है। वो क्या है? Gig की इमेज, जो कि सबसे मेन चीज़ है, वो है Gig Image. वो अट्रैक्टिव होनी चाहिए, हम उसकी तरफ चलते हैं, वो बनानी कैसे है और अट्रैक्टिव Gig Image आखिर कैसे बनाई जाती है। हम इसमें एक टूल यूज होता है कैनवा, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट टूल है, ठीक है। उसकी कुछ चीज़ें पेड है, लेकिन हम फ्री ऑफ कॉस्ट वाली चीज़ें यूज़ करके हम एक अट्रैक्टिव इमेज बनाएंगे। और इमेज में क्या लिखना है, हम हर चीज़ लिखें। देखिए इमेज एक ऐसी होनी चाहिए, उसमें ज़्यादा चीज़ें ऐड नहीं करनी चाहिए, सिर्फ नॉर्मली हमने जो उसकी, ए, कुछ चीज़ें होती है जो हमने ऐड करनी होती है। आप सबसे पहले वीडियो वन ओनली, हम वीडियो भी एक लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इमेज का ऑप्शन दिया हुआ है अप टू थ्री इमेज, हम तीन इमेजेस स्टार्टिंग पे लगा सकते हैं। अगर मैं इमेज के ऊपर लेके आ रहा हूँ तो आपको साइड पे Gig Image guidelines का एक डायलॉग बॉक्स नजर आ रहा होगा, वहां पर लिखा हुआ है बेस्ट इमेज साइज, कि जो इमेज का साइज है वो कितना होना चाहिए। जो रिकमेंडेड है, जो रिकमेंड उन्होंने किया वो है twelve eighty into seven sixty nine, कि ट्वेल्व एटी उसकी पहले मेरे ख्याल से हाइट होती है और फिर सेवन सिक्स नाइन उसकी विड्थ है मेरे ख्याल से। तो हम चलते हैं कैनवा की तरफ और यही हम उधर जाके देखेंगे, इसी साइज़ की हम कस्टम साइज़ की बनाएंगे इमेज और फिर उसको इधर पुट करेंगे। और फिर इंशाल्लाह इसके बाद हम लाइव Fiverr का टेस्ट नेक्स्ट वीडियो में पास मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो एक न्यू टैब में चले गए, यहाँ पर आपने सिंपली जाके लिखना है Canva, C A N V A, Canva आपने सिंपली करके इधर सर्च कर लेना कैनवा। कैनवा यहाँ पर आपने सर्च कर लिया है, ठीक है। और फिर पहले वाला जो आपका कैनवा का उधर लोगो भी बना जाएगा और लिखा हुआ है फ्री डिजाइन टूल, ठीक है। तो हमने इसके ऊपर क्लिक कर लिया, तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमको एक ऐसा इंटरफेस शो होगा।
ये हमारा इंटरफेस शो हो चुका है। अच्छा, कैनवा एक बहुत ही अच्छा है, ए, Gig की इमेज बनाने के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बनी बनाई कुछ जो बने बनाए डॉक्यूमेंट्स चीज़ें आ जाती हैं हमारे पास, थंबनेल्स वगैरह यूट्यूब के लिए, और उसके लिए हमें जब Fiverr की Gig के लिए, मीन के बहुत सारी चीज़ों के लिए यहाँ पर मिल जाती है। अगर हम यहाँ पर ये राइट साइड पे देखें, ऊपर लिखा हुआ है क्रिएट आ डिज़ाइन, यहाँ पर जाके भी हम कस्टम डिज़ाइन कर सकते हैं। और ये नीचे भी लिखा हुआ है custom design, create a design के नीचे जहाँ पे लिखा हुआ है कस्टम डिज़ाइन। तो हम इधर कस्टम साइज लिखा है, कस्टम साइज पे क्लिक करते हैं तो पहले विड्थ आ गई है, बाद में हाइट आ गई है। अब हम चलते हैं वापस और यहाँ पर जाके हम देखते हैं उसने विड्थ कितनी बताई थी, twelve eighty into seven six nine. तो हम इधर आएंगे, यहाँ पर लिखेंगे twelve eighty into seven six nine का हमने कस्टम साइज निकाल लिया हुआ है, ठीक है। अब ये हमारा जो कस्टम साइज है ये हमारा आ चुका हुआ है, ठीक है। अब ये बिल्कुल ब्लैंक वाइट पेपर उन्होंने हमें दे दिया, एक पेज दे दिया है। अब इसके ऊपर हमने कैनवा की इमेज बनानी है, ठीक है, जो Gig की इमेज है वो बनानी है। सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड में यहाँ पर शो हो रहा होगा सर्च टेम्पलेट्स का एक बार सर्च बार शो हो रही होगी लेफ्ट साइड के ऊपर। अगर हम इसके ऊपर क्लिक करें और हम इसके ऊपर सिंपली जाके एस ई ओ लिखते हैं, अगर हम इसके ऊपर एस ई ओ सर्च करते हैं या सिर्फ इधर ब्लॉग सर्च करते हैं, क्या आप सर्च करते हैं B L O G blog, ठीक है। अगर हम ये सर्च करते हैं तो यहाँ पर हमें कुछ वो टेम्पलेट्स शो करवा देता है, ठीक है। ये टेम्पलेट्स है जो उसने शो करवा दी हुई है। तो अगर हम यहाँ पर सिंपली लिखते हैं एस ई ओ, अगर हम सिंपली इधर एस ई ओ लिखते हैं, सर्च करते हैं, तो देखते हैं कि क्या रिजल्ट हमें इधर से मिलते हैं। तो यहाँ पर आ गया कुछ इस अंदाज से। तो हम इसमें से कोई अच्छा सा टेम्पलेट है ना वो हम चूज कर लेते हैं, कोई भी अच्छा सा जो अट्रैक्टिव सा थंबनेल हो वो चूज करेंगे, जो अट्रैक्टिव भी लगे थोड़ा सा। तो अभी तक के लिए तो नहीं। अच्छा, ये मुझे थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगा है तो हम इसको ओपन करते हैं। ये वाला, ये मुझे थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है। ये पेड वाला आ, हमारे पास आ चुका हुआ है, ठीक है। तो हम, हम कोई फ्री वाला इधर से यूज़ करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं जाके इधर फ्री में वाले में कौन सा यूज़ है। तो हम सिंपली कोई भी इधर से ये वाला हम स्टार्टिंग के लिए पिक कर लेते हैं, ठीक है। तो अच्छा, इसमें कुछ अट्रैक्टिव कलर्स होने चाहिए, ठीक है। तो मैंने सिंपली, अ, सबसे पहले तो ये इधर क्लिक करके ना मैंने इसके ऊपर क्लिक कर दिया। अब मैं, अ, जो कीबोर्ड का यूज़ इसमें ज़्यादा मैं करूँगा, ठीक है। मैंने इसके ऊपर क्लिक कर लिया, आपको ये बॉक्स इधर बन, बना नजर आ गया होगा। अब मैंने बैक स्पेस दे के इसको रिमूव कर दिया। रिमूव करके अब यहाँ पर मैं अपनी पिक्चर ऐड करूँगा। मैं अपलोड्स में लेफ्ट साइड में इसके कॉलम बने हुए डिज़ाइन, एलिमेंट्स और अपलोड्स, टेक्स्ट और प्रोजेक्ट्स वगैरह। मैं एलिमेंट्स ये अपलोड्स में जाऊंगा, यहाँ पर मेरी ऑलरेडी पिक्चर्स वो अपलोड हुई होती हैं, तो मैं यहाँ पर एक पिक्चर को सिलेक्ट करूँगा, वो पिक्चर इधर आ चुकी हुई है। और मैं फिर इधर जाके ये पिक्चर के ऊपर क्लिक करके, ये देखिए मैंने पिक्चर के ऊपर दोबारा क्लिक किया और इधर ऊपर देखें एडिट इमेज का ऑप्शन है, एडिट इमेज के ऊपर मैं गया और यहाँ पर जाके मैं बैकग्राउंड रिमूव मैं, अच्छा ये पेड वाले में आ गया, ठीक है। अ, मैं इसको जाके ना इसके ऊपर लगा दूंगा, ये मेरी इमेज इसमें लग चुकी हुई है, ठीक है। ड्रैग करके मैं इसके ऊपर लेके गया, मेरी इमेज लग चुकी है। अब यहाँ पर मैं सबको एक बार ना इधर से बैक स्पेस देके इसके ऊपर क्लिक करोगे और बैक स्पेस दोगे और वो खत्म हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। जैसे कि ये कुछ लिखा हुआ मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, ऐसा बन गया, और फिर मैंने बैक स्पेस दिया, ये भी रिमूव कर दिया, फिर ये भी कर दिया, और फिर मैंने ये भी कर दिया, और फिर मैंने ये भी कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं इधर ये लेफ्ट साइड के ऊपर टेक्स्ट का ऑप्शन है, मैंने उस पर क्लिक किया और फिर आ गया add a heading, heading add है तो मैंने उस पर क्लिक किया और ऐसे हेडिंग। अब मैं इसको बैक स्पेस दूंगा तो ये रिमूव हो जाएगा और इधर से मैं लिखना स्टार्ट कर दूंगा। सबसे पहले आ, मैं लिखता हूँ गेस्ट पोस्ट। अब देखो यहाँ पर भी मैंने क्या लिखा, गेस्ट पोस्ट हाई, इसमें स्टार्टिंग में लिखते हैं गेस्ट पोस्ट और उससे आगे लिखते हैं हाई अथॉरिटी ब्लॉग्स, ब्लॉग्स लिख लो या वेबसाइट्स लिख लो, ब्लॉग्स मैंने लिख लिया, ठीक है। ये मैंने लिख लिया। अब मैंने क्या किया, मैंने इसके ऊपर सिंपली क्लिक किया और फिर इसको ड्रैग करके ऊपर ले गया, ठीक है। ऊपर ले जाके अब यहाँ पर ऊपर देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है कैनवा एस एंड सेंस, तो इसके ऊपर मैंने स्क्रॉल डाउन किया और यहाँ पर जाके मैंने इसकी जो वर्डिंग है, जो राइटिंग है, वो मैंने इसकी चेंज करना चाहिए कि मुझ-, मुझे ये वाली राइटिंग ज़्यादा अच्छी लगती है। आपने मेरा ये वाला फॉर्मेट हर एक चीज़ के ऊपर लिख देखा होगा, तो मुझे ये वाली राइटिंग अच्छी लगती है, तो मैंने ये इसके ऊपर लगा दी है फॉर्मेट। अब मैंने इसको क्या किया, अब मैंने इसको कलर देना है, तो यहाँ पर टेक्स्ट कलर ए लिखा होगा, यहाँ पे साइज होता है। सबसे पहले मैं समझा देता हूँ, या ऊपर जो बॉक्स बने हुए हैं ना, तो उसमें पहले राइटिंग वाला है, फिर साइज वाला है, फिर आगे टेक्स्ट कलर वाला आ जाता है। तो मैंने टेक्स्ट कलर देखा और मुझे जो पसंद आया, मुझे मैं देखता हूँ कि कौन सा अच्छा लगता है। यहाँ इसके ऊपर तो फिलहाल के लिए तो ब्लैक ही अच्छा लग रहा है, तो ब्लैक ही रहने देते हैं, ठीक है। और इसके बाद अगर हम इसके बैक स्पेस से ये वाली लाइनें रिमूव कर दें तो वो ज़्यादा मेरे ख्याल से बेस्ट रहेंगी, वो अच्छी नहीं लग रही लाइनें, अब ज़्यादा बेस्ट लग रहा है, ठीक है। तो मैंने ऐसे कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इधर एक और सब हेडिंग करूँगा, ऐड अ सब हेडिंग। सबसे पहले हम क्या दे रहे हैं, हाई परमानेंट पोस्ट, क्या लिखेंगे, परमानेंट पोस्ट, ठीक है। और परमानेंट पोस्ट हमने लिख लिया और फिर इसको मैंने इधर ऊपर स्क्रॉल कर दिया और ऐड फिर सब हेडिंग ऐड की। फिर मैंने लिखा गूगल फास्ट गूगल इंडेक्स लिखते हैं हम। सबसे पहले मैंने लिखा फास्ट फास्ट गूगल और उसके बाद मैंने लिखा इंडेक्स, ठीक है, इंडेक्स, ठीक हो गया। और अब इसका ना ऐसे थोड़ा सा स्क्रैच करेंगे ना बार को, तो ये देखिए थोड़ा सा बड़ा होता है, वो एक ही लाइन में आ चुका हुआ है, ठीक है। तो ये मैंने दो चीज़ें लिख दी और फिर मैं ऐड सब ऐड हेडिंग करूंगा और फिर मैं इधर लिखूंगा, इसके बाद आ जाता है high D A D R, ठीक है, ये ऐड कर लिया हमने। और उसके बाद फिर ऐड सब हेडिंग और इसमें मैं लिखूंगा परमानेंट पोस्ट भी होगा, डू फॉलो बैक लिंक्स, क्या मैं लिखूंगा, do follow follow links, हम सिर्फ सिंपली लिखते हैं लिंक्स, डू फॉलो लिंक, ठीक है। और ये भी लिख के मैंने इसको कर लिया। अच्छा इसको बोल्ड है, इसको बोल्ड अभी हटा देते हैं। तो ये चार चीज़ें मैंने लिख ली है अभी के लिए, चार ही बेस्ट। अब मैंने क्या किया है, अच्छा ये तो नीचे वाले को, अब मैंने क्या किया, मैंने इन चारों को किया ऐसे ड्रैग ड्रैग करके मैंने इनका जो राइटिंग है वो भी फॉर्मेट चेंज कर दिया। अब ये देखें कितनी अच्छी लुक बन रही है इसकी, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया, मैंने इनको ना इधर तरतीब वाइज इधर पोस्ट पोस्ट करना स्टार्ट कर दिया एक ही लाइन में ना अच्छे से, और इसको इधर ले आए, ठीक है, और फिर नीचे वाले को भी इधर ले आए, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा तैयार हो चुका है हमारा इंटरफेस। मेरे ख्याल से ये बेस्ट है, मुझे थोड़ा सा अट्रैक्टिव, ये नहीं भी अट्रैक्टिव, मुझे मतलब नॉर्मल सा लग रहा है, इतना वो वो भी नहीं है कि इतना बहुत अच्छा, क्योंकि बैकग्राउंड पीछे से ना सारा वो आ चुका हुआ है वाइट, तो मुझे थोड़ा सा अट्रैक्टिव नहीं भी लग रहा। तो वैसे मैंने आपको बना के दिखाना था, वो मैंने बना दिया। और यहाँ पर आप अपनी सब हेडिंग में लिख भी सकते हो अपना नेम, ठीक है, अपना नेम लिख के आप उसको ड्रैग करके इधर नीचे लेके आओ। और इसकी राइटिंग भी मैंने कर दी है चेंज, ये ऐसा। और इसका कलर तो चेंज करना बनता है, इसका ये वाला कलर ज़्यादा बेस्ट है मेरे ख्याल से। तो ये ऐसे हो गया। ये मैंने एक सिंपल सी पिक्चर बना के आपको दिखाई है, बिल्कुल सिंपल सी है ये, कोई अट्रैक्टिव मुझे इतनी खास अट्रैक्टिव, क्योंकि इसका बैकग्राउंड ना जो वो आ चुका हुआ है उसमें वाइट में, तो लेकिन आपने ये वाली चीज़ें लिखनी है। अच्छा अब देखो कोई भी इधर आएगा ना, कोई उसको ये कोई इतना ज़्यादा नज़र नहीं आएगा, ठीक है। आप वो कुछ लोग ऐसे होते हैं वो Gig के ऊपर पता नहीं क्या क्या लिख देते हैं। अब एक मिसाल है Gig हमारी सबसे पहले मेन चीज़ ये देखो, अगर हम इसके ऊपर जाते हैं मिसाल के तौर पे, अगर हम इस Fiverr के ऊपर जाते हैं तो Fiverr के ऊपर देखना ये हम Fiverr के ऊपर चले गए। सबसे पहले ये देखो हमारी किसके ऊपर नजर पड़ रही है, Gig के ऊपर। अट्रैक्टिव Gig होगी तो ओपन करें। अब इसमें कितना बड़ा लिखा हुआ है, 25 high D A 50 to 90 guest post. उसने नीचे क्या लिखा, do follow links, unique domains, permanent, यही चीजें देखी जाती हैं ज्यादातर, ठीक है। तो अट्रैक्टिव होगी तो अब अगर हम इस पे छोटा छोटा हर चीज कैटेगरीज भी मेंशन कर दे ईच एंड एवरीथिंग, तो वो फिर मजा नहीं आएगा। अब कोई भी हमारी इधर आएगा ना, उसने सबसे पहले प-, ऊपर पढ़ना guest post high authority blogs, ठीक है, या फ-, guest post for high authority blogs, और उसने कहना परमानेंट पोस्ट भी है, फास्ट गूगल इंडेक्स भी है, do follow link भी है, high D A D R भी है, ठीक है। तो कुछ जो चीज़ें आपने मेंशन करनी वो भी कर लेना। अब इस क्या करना है, राइट साइड पे देखना, ऊपर शेयर का ऑप्शन है, हमने शेयर के ऑप्शन पे जाना है और इसको नीचे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड के ऑप्शन पे चले गए, ठीक है, और फिर डाउनलोड आपने इसको कर लेना है डाउनलोड। ये जो हमारी पिक्चर है ये हो रही है डाउनलोड, ठीक है, और ये हमारी हो जाएगी, ये हमारी डाउनलोड होके इधर गैलरी में आ चुकी है। अब हम जाएंगे इधर, इधर जाके हम सिंपली जहाँ पर लिखा था ना image up to 3 image आप ऐड कर सकते हो, हमने ब्राउजर पे जाना है और जो हमने ये देखा guest post high authority blogs वाली बनाई थी, हमने उस पर क्लिक किया, उसको ओपन किया। अब ये देखिए यहाँ पर वो अपलोड हो चुकी है। अब देखिए खुद देखिए कितनी अच्छी लग रही है इधर, मतलब फास्ट हर चीज़ साफ साफ, अ, दिख रही है, नजर आ रही है हमें, ठीक है। अब हम करेंगे इसको save and continue. Save and continue करके हम चले जाएंगे नेक्स्ट पेज के ऊपर और यहाँ पे वो- अब यहाँ पर आ गया पब्लिश Gig, और मैं खुद हैरान हूँ ये मेरा पब्लिश Gig कैसे आ गया। अभी तो हमने Fiverr टेस्ट देना था, इधर तो Fiverr टेस्ट मेरा तो आया ही नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि आपका भी Fiverr टेस्ट ना आए। अब मैं पब्लिश करूँगा तो पब्लिश हो जाएगा। उन्होंने मेरे से पूछा ही नहीं है कि यार आपने Fiverr टेस्ट भी देना है, तो मेरे ख्याल से ये मेरा ऑलरेडी मैंने इसका Fiverr टेस्ट दिया हुआ है, इसलिए मैं पब्लिश की, की तरफ चला जा रहा हूँ, लेकिन मैं इसको पब्लिश नहीं करूँगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको लाइव Fiverr टेस्ट जो होगा वो पास करवाना सिखाऊंगा। आपके सामने लाइव Fiverr का जो टेस्ट होगा वो पास करके उसकी मैं रिकॉर्डिंग करके आपको सेंड करूंगा और आपने भी वैसे ही करना, और मैं तरीका भी बताऊंगा कि मैंने कैसे किया। और इंशाल्लाह संडे को मैं लाइव आ रहा हूँ, उसकी भी अपडेट आपको मिल जाएगी, वो मेरी वीडियो लाजमी देखिएगा। इधर आकर हमारा जो Fiverr वो कंप्लीट हो गया। अब हमारी दो वीडियोस Fiverr की रह चुकी हैं, पहली के जो लाइव टेस्ट होगा और सेकंड जो टिप्स और ट्रिक्स मैं बताऊंगा Fiverr की, वो लाजमी याद रखना। और रिव्यूज़ के बारे में बात करनी, कुछ लोग कहते हैं कि फेक रिव्यूज़ लगाने चाहिए, उस पर मैं डिटेल से टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो में बात करूंगा। मुझे दें इजाज़त, इंशाल्लाह अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।